नश्कार में पिन्टू शिंग्यादव आप सभी का स्वागत करते हैं भोजपूरी रिमजी में दोस्तो भोजपूर इंडस्टी के ट्रेंडिंगि इस्टार ही एक AisipaR-Star है जिनकी गूच बोजपूर इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा चर्चा होती है और चर्चा इसलिए भी होती है क्योंकि वो खेसारी लगयादों नहीं बलकि वो अपने गाने के दम पर जिस तरीके से वो लगतार इतिहास रचने नजर आते हैं तो इसी लिए trending star खेसारी लगयादों के लगयादार चर्चा होती रहती है इसी कड़ी में मैं आपको बताने लगा हूँगे खेसारी लगयादों के 6-6 गाने एक साथ ट्रेंड कर रहे हैं और वो ट्रेंड अलग-अलग सेक्शन के माध्यम से लगातार आप सभी के बेच परती शक्तिफ हो रहा है जिहां बात करें तो टॉप 100 में खेसारी लाल यालो वोजपूरी के मैजे का ऐसे का लगार है जिनके 6-6 गाने एक साथ ट्रेंड कर रहे हैं और उन सब में जो पहला सबसे बड़ा गाना है वो है साइया के रोटी जिहां बात करें तो साइया के रोटी गाना जो है लगबग 100 में कलब में शामिल होने वाला है जो कि S4U वोजपूरी के ट्रेंड पर रेलेज हुआ था और ये गाना 46 नंबर टॉप म्यूजिक सेक्शन में ट्रेंड कर रहा है तो आप अंदाजाल लगा सकते हैं इसके अलाबा अगर मैं बात करूँ तो आपको पता है कि 6 अप्रेल को एक चाहिता गाना रेलेज हुआ था जिस गाने का नाम था लेले आई कोका कोला तो लेले आई कोका कोला पर भी लगबग काफी ज़ादा वियूज मिले हैं जबर्जस तरीके का तांडो मचाया लेकिन अभी भी ऑडियो फॉर्मिट का जो गाना है उस पर 5.3 मिलियन से ज़ादा वियूज मिले हैं लेकिन ये 62 नमर म्यूजिक सेक्शन में अभी ये ट्रेंड कर रहा है अगला गाने की बात करता हूँ तो अगला गान है माने लेना बात माने लेना बात लगबग जो है 15 मिलियन से ज़ादा वियूज मिल चुके हैं और ये गाना जो था फैम मियूजिक पे था और ये गाना भी 64 नमर टॉप मियूजिक वेडियो में ट्रेंड कर रहा है वहीं पाँचवे गाने के अगर में बात करता हूँ तो आपको पाता होगा कि तोहरा खिया के कजराये जान जागडा करा देलेबा ये गाना जो है वो काफी दिन पहले रिलिज हुआ था लेकिन इसके बावजूद भी ये टॉप 100 में अपना पोजिशन अकूपाइट किया हुआ है और ये गाना स्वम्लिन के कलब में सामिल होने के साथ-साथ पच्पन नमबर में विडियोज में ये ट्रेंड कर रहा है इसके अलाबा एक गाना जो वेब मिजिक के भोजपूरे यूटूप चामाँ पर रिलिज किया गया था और ये गाना भुनिया है जो कि ओडियो फॉर्मिट रिलिज किया गया था और ये पूरे देश में में सेक्षन में 24 नमबर पर ट्रेंड कर रहा है तो ये खेसारी लालयादों का जलवा है और शायद इसलिए इनकी गूज पूरे भोजपूर इंडस्ट्री में होती है इस पर आपकी क्या बिचार है कमेंट बोक्स में बताएए तने बाद